Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं kheldhaba और मैं हूं नवीन चंद मनोज। दोस्तों, हम आज आपको बिहार की एक ऐसी महिला ऑलराउंडर क्रिकेटर से मिलवाने जा रहे हैं जो कभी गलियों में क्रिकेट खेला करती थी। उस खिलाड़ी पर नजर पड़ी वर्तमान समय में बिहार के सीनियर क्रिकेटर की। उस क्रिकेटर ने उस महिला क्रिकेटर का नामांकन अपनी एकेडमी में करा दिया, जहां पे पटना के एक सीनियर क्रिकेटर और कोच ने उन्हें क्रिकेट की ए बी सी डी सिखाई। फिर एक दूसरे क्रिकेट प्रशासक ने उन्हें मैच की सुविधा उपलब्ध कराई। धीरे धीरे इस महिला क्रिकेटर का कैरियर आगे बढ़ता चला गया। इसने झारखंड की ओर से भी क्रिकेट खेला है। जी हां, हम जिस ऑलराउंडर महिला क्रिकेटर की बात कर रहे हैं उनका नाम है प्रीति प्रिया। गलियों में क्रिकेट खेलता उन्हें इंद्रजीत कुमार ने देखा और इंद्रजीत ने ही पंकज मिश्रा की एकेडमी में प्रीति का एडमिशन कराया, जहां पंकज मिश्रा ने प्रीति को तराशा और आगे बढ़ाने में मदद। फिर ग्राउंड पर प्रतिभा दिखाने का मौका दिया softball cricket association of Bihar के सचिव ज्योति कुमार ने। उस समय बिहार में क्रिकेट का माहौल नहीं था। प्रीति ने झारखंड का रुख किया और बहुत दिनों तक वहां क्रिकेट खेला। वर्तमान समय में वह बिहार सीनियर महिला क्रिकेट टीम की सदस्य हैं। प्रीति प्रिया से बात की हमारे संवाददाता सुरेश मिश्रा ने। आगे देखें प्रीति ने अपने क्रिकेट कैरियर समेत अन्य मुद्दों पे क्या बात कही।
आप देख रहे हैं kheldhaba और मैं हूं सुरेश कुमार मिश्रा। आज एक ऐसे महिला क्रिकेट से हम रूबरू कराने जा रहे हैं जो किसी परिचय की मोहताज नहीं। जी, हम बात कर रहे हैं प्रीति प्रिया की। बताते चले, प्रीति प्रिया पूर्व में जब बिहार क्रिकेट एसोसिएशन की मान्यता नहीं थी तो झारखंड से एक ऑलराउंडर के रूप में खेल रही थी। आज बिहार सीनियर टीम की सक्रिय सदस्य प्रीति प्रिया हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। आइए बात करते हैं प्रीति के जीवन के बारे में, कैसे क्रिकेट की शुरुआत करी और क्रिकेट के बाद उनका क्या जो है सोच है, क्रिकेट के बाद वो क्या करेंगी। प्रीति, सबसे पहले आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने अपना समय हमारे चैनल kheldhaba को दिया। प्रीति, प्रीति से प्रीति प्रिया यानी खेल के दुनिया का एक बड़ा नाम आप बने। आप पहली बार क्रिकेट कब खेले?
दो हज़ार तेरह में।
दो हज़ार तेरह में आप पहली बार क्रिकेट खेले। उसके पहले
उससे पहले ऐसे भैया लोग के साथ कहीं खेलने जाते थे, गांव पे घर।
कितने भाई बहन हैं आप?
हाँ, दो भाई हैं, दो बहन।
दो भाई, और आप आ, सबसे छोटे हैं?
नहीं, थर्ड नंबर पे।
तीसरे नंबर पे। पिताजी क्या करते हैं प्रीति?
हाँ, इंस्पेक्टर है।
इंस्पेक्टर हैं। आ, उसके बाद जब आप पहली बार क्रिकेट खेले दो हज़ार तेरह में, तो आ, उसके बाद क्या हुआ, कैसे कैसे आपका जुनून आया कि आपको ये खेलना चाहिए?
नहीं, एक्चुअली हम अ, गली में खेल रहे थे तो एक भैया है, इंद्रजीत नाम है उनका, अ, रणजी खेल चुके हैं वो। तो वही लेके गए एकेडमी में, एडमिशन करवाया उन्होंने, फिर वहाँ से वो हुआ, फिर ज्योति सर के पास वहाँ से भेजा गया, फिर इनके साथ ही मतलब कांटेक्ट में रहे तो यही आगे मैच खिलाते चले गए।
प्रीति, झारखंड क्रिकेट एसोसिएशन में आप गए, झारखंड एसोसिएशन आज बहुत बुलंदियों में है और आप उस समय खेलते थे बिहार, क्योंकि बिहार क्रिकेट एसोसिएशन की मान्यता नहीं थी, तो झारखंड क्रिकेट एसोसिएशन में भी एज ए ऑलराउंडर खेले, बड़े बड़े खिलाड़ियों के साथ खेले, सानिध्य भी मिला। फिर बिहार क्रिकेट एसोसिएशन, तो जो वर्तमान बिहार टीम है कैसी है?
ना, मतलब सारे एज ग्रुप में लड़कियां अच्छी हैं, बस वही है कि और मेहनत करने की ज़रूरत है उनको बस।
बड़े बड़े नाम भी प्रीति बिहार टीम से जुड़े हुए हैं। जब बिहार अविभाज्य था तो कविता थी, सीमा देसाई, सीमा सिंह, विभा पांडे, स्मृति सिंह, शिखा सोनिया, न जाने कितने बड़े नाम, सीमा सिसोदिया, नीतू नीतू सिंह समस्तीपुर, ये बहुत बड़े बड़े नाम थे, बाबू शाह पटना। तो उन बड़े नाम के बाद कोई एक ऐसा बड़ा नाम बिहार में नहीं आ पा रहा।
और कोशिश जारी है, मतलब सारे प्लेयर वर्क कर रहे हैं, देखिए आगे क्या करते हैं।
बात आपकी करें, एक ऑलराउंडर के रूप में आपने धमाल मचाया हुआ था लगातार, तो आ, सिर्फ सीनियर से आगे का सफर कैसे पूरा करेंगे, कुछ सोचा है आपने?
हाँ जी, मतलब अ, हम लोग प्रैक्टिस तो कर रहे हैं, कोशिश बहुत है कि मतलब हम लोग अब इन यहाँ के लिए नहीं खेलना है, खेलना है तो कंट्री के लिए खेलना है, बस उसके लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, हमारी लड़कियां भी कर रही हैं।
अगर विमेंस I P L होता है और आपसे कोई दो तीन नाम पूछे जाएं कि कौन दावेदार हो सकता है बिहार क्रिकेट में,
मैं तो सबसे पहले अपना नाम लूँ।
सबसे पहले अपना नाम लेंगी और
और काफ़ी प्लेयर्स हैं ऐसे, मतलब जो खेल सकते हैं ऐसे इंडिविजुअली, किसी को जज नहीं कर सकते।
सही है, किसी को जज नहीं कर सकते। फिर प्रीति प्रिया झारखंड से बिहार आती हैं, तो बिहार टीम में आपने ज्वाइन किया, लेकिन वर्तमान में बिहार टीम का कोई उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन अगर खिलाड़ियों की बात करें तो बड़े बड़े नाम आज भी बिहार क्रिकेट में है। इसकी मुख्य वजह क्या मानती हैं प्रीति?
एक्सपीरियंस उतने नहीं है यहाँ के प्लेयर्स के पास, उतने मैचेस नहीं खेले हैं उन लोगों ने। बस अभी है कि वो लोग मतलब प्रैक्टिस वगैरह कर रहे हैं, तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितने मेहनत करेंगे, उतने आगे जाएंगे वो लोग।
और हम लोग भी जाएंगे।
घर से कितना आपको सहयोग मिलता है प्रीति?
घर से तो मतलब किसी को कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, छोड़ देते हैं कि जाओ खेलो।
घर का पूरा साथ। और आपके दोस्त जब आप बाहर से खेल के आते हैं तो क्या कहते हैं आपके बारे में, आपकी सहेलियां जो हैं, आपकी फ्रेंड्स जो हैं?
वही परफॉर्मेंस पूछते हैं सबसे पहले, क्या किया, यही सब।
आपके पहले कोच कौन हुए?
पहले कोच मेरे अ, पंकज मिश्रा।
पंकज मिश्रा जी। और पहली बार बिहार को या झारखंड को आपने किस साल रिप्रेजेंट किया?
दो हज़ार सोलह।
दो हज़ार सोलह में पहली बार रिप्रेजेंट किया, तेरह में आपने क्रिकेट खेलने की शुरुआत करी।
हाँ, क्योंकि सोलह में मतलब ज्योति सर थे, उन्होंने मुझे वहाँ भेजा था कि मतलब वहाँ जाके ट्राई करो एक बार। तो दो हज़ार सोलह में ही मैं वहाँ गई थी और उस साल ही मेरा सिलेक्शन हो गया था अंडर नाइनटीन टीम के लिए, अंडर नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री के लिए।
दोनों एक साल एक साल ही आपने दोनों एज ग्रुप खेल लिया था।
हाँ जी, एक ही साल के लिए।
धन्यवाद प्रीति। ये थी बिहार टीम की सीनियर ऑलराउंडर प्रीति प्रिया। प्रीति जी, आपके साथ हमारी शुभकामनाएं हैं।